संरचना के आधार पर क्रिया का अन्य भेद, नाम धातु क्रिया। अभी हमने आरंभ में पढ़ा था कि क्रिया का मूल रूप धातु होता है, अर्थात क्रियाएं अधिकतर धातु से बनती हैं, जैसे लिख, लिखना, पढ़, पढ़ना। लेकिन इसके अतिरिक्त संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और अनुकरणवाची शब्दों, किन किन से? संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और अनुकरणवाची शब्दों से बनी क्रियाएं नाम धातु क्रियाएं कहलाती हैं। अर्थात संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और अनुकरणवाची शब्दों से भी क्रियाएं बनती हैं। तो देखिए, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और अनुकरणवाची शब्दों से क्रियाएं कैसे बनती हैं। संज्ञा से नाम धातु क्रिया। बात बतियाना, हाथ हथियाना, रंग रंगना, लज्जा लज्जाना। इसके अतिरिक्त शर्म शर्माना, टक्कर टकराना आदि। अब देखिए सर्वनाम से नाम धातु क्रिया। अपना अपनाना, हम हमारा। विशेषण से नाम धातु क्रिया। विशेषण से नाम धातु क्रिया कैसे बनती है? गर्म गरमाना, साठ सठियाना, झूठ झुठलाना, तोतला तुतलाना, दोहरा दोहराना आदि। अब देखिए अनुकरणवाची शब्दों से नाम धातु क्रिया। अनुकरण जो रिपीटेड शब्द होते हैं, खट खट खटखटाना, हिन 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 हिनाना, थप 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 थपाना, भिन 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 भिनाना। तो आपने देखा कि क्रिया केवल धातुओं से नहीं बनती, बल्कि संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और अनुकरणवाची शब्दों से भी क्रियाएं बनाई जाती हैं। संरचना के आधार पर क्रिया का अगला भेद प्रेरणार्थक क्रिया। जब कर्ता स्वयं कार्य न करके, आपको पता है काम के करने वाले को कर्ता कहते हैं, लेकिन प्रेरणार्थक क्रिया में कर्ता स्वयं कार्य न करके किसी अन्य को काम करने के लिए प्रेरित करता है। ऐसे वाक्य में प्रयुक्त क्रिया प्रेरणार्थक क्रिया कहलाती है। जैसे माँ धोबी से कपड़े धुल धुलवाती है, प्रिया तोते को अमरूद खिलाती है आदि।
प्रेरणार्थक क्रिया के प्रकार। प्रेरणार्थक क्रिया दो प्रकार की होती है, प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया और द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया। अब हम इन दोनों क्रियाओं का अंतर जानेंगे कि प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया में क्या होता है और द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया में कौन कार्य करता है। प्रेरणार्थक क्रिया का पहला भेद, प्रथम प्रेरणार्थक कार्य। जब कर्ता स्वयं भी कार्य में सम्मिलित होता है और प्रेरणा देता है, कार्य करने की प्रेरणा देता है, तब उसे प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया कहते हैं। जिन क्रियाओं में कर्ता स्वयं शामिल होकर कार्य करने की प्रेरणा देता है, जैसे पिताजी ने बेटे को दवाई पिलाई, राधा बिल्ली को दूध पिलाती है। इसमें पिताजी ने बेटे को दवाई पिलाई, पिताजी कार्य में शामिल हैं, लेकिन कार्य किसने किया? पुत्र ने किया। दूसरे वाक्य में बिल्ली ने दूध पिया।